Hello students, welcome to UPCISS Tally Prime series का लेक्चर नंबर 53 है और हम पिछले वीडियो में जनवरी मंथ तक कंप्लीट कर चुके हैं। यहाँ पर आप डे बुक में देख सकते हैं जनवरी तक एंट्री कंप्लीट हो चुकी है। आगे बढ़ते हैं, हमारा अगला मंथ है फरवरी और यहाँ पर पहला क्वेश्चन है petty cashier submitted the expenses statement, जिसके बारे में आपको अच्छे से पता है। और बाकी इस मंथ में यहाँ पर हमें कुछ नई एंट्री देखने को मिलेंगी, जैसे यहाँ पर interest calculation की है, तो यहाँ पर ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। चलिए यहाँ पर सबसे पहले हम पहला क्वेश्चन सॉल्व करते हैं फटाफट। यहाँ पर आपको पता है कि ये सारी चीज़ें जितने भी एक्सपेंसेज हैं डेबिट हो जाएंगे, वाउचर यहाँ पर पेमेंट होगा और क्रेडिट में आपका पेटी कैश रहेगा। ठीक है, चलिए तो यहाँ पर वाउचर यहाँ पर हम पेमेंट सेट करते हैं। सबसे पहले ट्रांजैक्शंस में चलते हैं, वाउचर में चलते हैं और वाउचर यहाँ पर पेमेंट डेबिट में यहाँ पर आपका होगा टेलीफोन एक्सपेंसेस और यहाँ पर इसका अमाउंट कितना है, इसका अमाउंट है छः सौ रुपये। ठीक है, तो यहाँ पर छः सौ रुपये और यहाँ पर हम एंटर करेंगे तो आप देखेंगे कि इसमें जो है कॉस्ट सेंटर एलोकेशन की डिटेल पूछ रहा है। ऐसा इसलिए है, देखिए यहाँ पर कॉस्ट सेंटर टेलीफोन एक्सपेंसेस में इसकी कोई जरूरत ही नहीं, और जब हमने टेलीफोन एक्सपेंसेस का लेजर बनाया था उस टाइम हमने कॉस्ट सेंटर उसमें यस भी नहीं किया था, फिर ये क्यों है, तो ये आपको पता है अगर आपने अभी तक वीडियो सारे ध्यान से देखे हैं। ठीक है, अभी यहाँ पर हमें क्या करना है, टेलीफोन एक्सपेंसेस को कंट्रोल के साथ एंटर बटन प्रेस करना है और इस लेजर को एडिट करना है। आप चाहें तो यहाँ से इस लेजर का नेम या फिर इसका अंडर चेंज कर सकते हैं। फिलहाल तो यहाँ पर हमें कॉस्ट सेंटर और अप्लीकेबल इस ऑप्शन को नो करना है। ठीक है, और आप में ये ऑप्शन अगर नहीं आ रहा है तो आपको ये भी पता है यहाँ पर आपको एफ ट्वेल्व कॉन्फ़िगरेशन में जाना है और यहाँ पर आपको मिल जाएगा apply cost centre for ledger. ठीक है, यहाँ पर आप ऑप्शन देख सकते हैं apply cost centre for ledger. इस ऑप्शन को अगर आप यस करेंगे तो यहाँ पर आपको ये ऑप्शन मिलेगा और इस ऑप्शन को आप यस करना ही है। ठीक है, मतलब यस कर ले तो यहाँ पर इस ऑप्शन को आपको नो कर देना है। क्लियर है, बात समझ आई? मतलब वहां से अगर उसे आप यस करेंगे तो यहाँ पर ये ऑप्शन आपको मिलेगा जहां से इसे नो करना है। क्लियर है, और इस ऑप्शन को हम वहीं पर यस करते हैं जिसमें हमें कॉस्ट सेंटर की जरूरत होती है। जैसे रेंट हो गया, अगर हम एक से ज़्यादा मतलब ऑफिस या गोडाउन का रेंट दे रहे हैं तो वहाँ पर रेंट का कॉस्ट सेंटर बनेगा, सैलरी का बनेगा, ये सब चीज़ें हैं। फिलहाल यहाँ पर सैलरी में इसको यस करना है, बाकी नो करना है। तो यहाँ पर इसको हमने नो कर दिया और कंट्रोल इसे एक्सेप्ट करेंगे और फिर एंटर करेंगे। दूसरी बार यहाँ पर डेबिट हमारा क्या है देखते हैं। दूसरी बार डेबिट है इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंसेस ग्यारह सौ रुपये। ठीक है, तो इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंसेस आपका हो जाएगा ग्यारह सौ रुपये और इसमें भी यहाँ पर देखिए वही सारी चीज़ें बार बार पूछेगा, तो यहाँ पर वापस आना है आपको, कंट्रोल एंटर करना है और इस ऑप्शन को नो करना है। इसी तरीके से यहाँ पर सारे लेजर आएंगे और सभी में हमें कॉस्ट सेंटर नो करना पड़ेगा क्योंकि ये सारे लेजर पहले ही हमने बनाए थे। क्लियर है, बात समझ आ गई होगी। चलिए यहाँ पर फटाफट करते हैं। कन्वेंस पाँच सौ पचास रुपये है, तो यहाँ पर कन्वेंस फाइनली यहाँ पर क्रेडिट में हमारा पेटी कैश हो जाएगा और एंटर करेंगे। एक बार कंफर्म कर लेते हैं सारी चीज़ें ओके हैं। हाँ ठीक है, सारी चीज़ें ओके हैं और इस एंट्री को हम फाइनली हम एक्सेप्ट करते हैं कंट्रोल ए। चलिए तो यहाँ पर ये एंट्री हमारी कंप्लीट हो गई। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है mister Kapil raised an invoice on Om telecom, यानी कि मिस्टर कपिल ने क्या किया है, एक बिल बनाया है ओम टेलीकॉम के लिए। अब बिल क्यों बनाया है ये आपको अच्छे से पता है कि मिस्टर कपिल ने ओम टेलीकॉम को सर्विस दी होगी और सर्विस कंप्लीट होते ही बिल जनरेट कर दिया गया है। और ये न्यू दिल्ली के हैं, अनरजिस्टर्ड है। बिल कितने का बना है, छिहत्तर हज़ार सात सौ रुपये का, जिसमें पैंसठ हज़ार रुपये की सर्विस है और ग्यारह हज़ार सात सौ रुपये ये आपका जीएसटी लगा है, ठीक है। और सर्विस का नाम क्या है, इवेंट मैनेजमेंट सर्विस। ये सारी चीज़ें आपको अच्छे से पता है। और यहाँ पर आप नीचे एक लास्ट लाइन देखेंगे, the interest is applicable at twelve percent per annum after the due date of invoice, यानी कि यहाँ पर बताया गया है कि इनके ऊपर ट्वेल्व परसेंट का इंटरेस्ट भी लगेगा। जिस दिन से ये बिल जनरेट होगा उस दिन के बाद से interest calculation स्टार्ट होगी ट्वेल्व परसेंट पर एनम के हिसाब से, यानी कि पर ईयर, ठीक है। ये आपको पता है कि जो इंटरेस्ट होता है वो आ, कई लोग जो है मंथली कैलकुलेट करते हैं और कई लोग ईयरली कैलकुलेट करते हैं। तो यहाँ पर जो इंटरेस्ट है वो ईयरली है, यानी कि पर एनम है। क्लियर है, ये चीज़ क्लियर हो गई। चलिए, तो अब यहाँ पर अगर यहाँ पर मान लेते हैं थोड़ी देर के लिए कि अगर हम interest calculation नहीं करते तो ये एक नॉर्मल एंट्री होती और इस तरह की एंट्री हम जनवरी मंथ में कर चुके हैं पिछले वीडियो में, बिल्कुल वैसे ही होती। लेकिन यहाँ पर interest calculation भी है, तो यहाँ पर interest calculation ऑटोमेटिक हो, इसके लिए हमें कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा कि जब हम interest calculation ऑन टेलीकॉम पर ऑन कर देंगे तो ये ऑटोमेटिक interest calculation स्टार्ट होगी और हमें मैनुअली इंटरेस्ट कैलकुलेट नहीं करना पड़ेगा, ठीक है। तो इस ऑप्शन को आराम से समझ लें क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है और इसका रियल वर्क में ज़्यादा इस्तेमाल होता है, क्योंकि अक्सर वहाँ पर क्या होता है कि जो बिल जनरेट होते हैं वहाँ पर उधार ही होता है, बाकी बाद में दो चार दस पंद्रह दिन में पेमेंट मिलता है, ठीक है। तो वहाँ पर interest calculation की हमें ज़रूरत पड़ती है, तो ध्यान से समझ लें इसको कैसे हमें करना है, ठीक है। और ध्यान रखना है कि जो स्टेप हम बता रहे हैं उन सेम स्टेप को आराम से आपको फॉलो करना है, कुछ भी उसमें से मिस नहीं करना है, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पर वीडियो को आप आगे जो हम बताने वाले हैं उन सारी चीज़ों को ध्यान से समझें। तो यहाँ पर देखिए सर्विस हमने सेल की है तो वाउचर तो यहाँ पर सेल्स ही रहेगा और पार्टी नेम में यहाँ पर कौन होंगे, ओम टेलीकॉम, जिनका लेजर बनेगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पर सबसे पहले हमें क्या करना है, एफ इलेवन प्रेस करना है और यहाँ पर हमें अकाउंटिंग फीचर में interest calculation जो है इनेबल interest calculation इस ऑप्शन को यस कर लेना है, तभी हमारी कैलकुलेशन स्टार्ट होगी, ठीक है। यानी कि ये हमें फीचर मिलेगा। तो यहाँ पर इनेबल interest calculation इस ऑप्शन को यहाँ से हम यस करेंगे तो ये हमारा जो फीचर है ये ऑन हो चुका है। कंट्रोल ए से इसको एक्सेप्ट कर लेंगे। सबसे पहले हमने ये किया। दूसरे नंबर पर हम क्या करेंगे, पार्टी नेम में इनका लेजर बनाएंगे ओम टेलीकॉम का, ठीक है। तो यहाँ पर हम ओम टेलीकॉम का लेजर बनाते हैं, ओम टेलीकॉम, और ये न्यू दिल्ली के हैं, ठीक है। तो यहाँ पर इसको पेस्ट करते हैं। ओम टेलीकॉम ये अंडर किसके जाएंगे, ओम टेलीकॉम अंडर जाएंगे सन्ड्री डेबिटर के, आपको पता है क्योंकि इन्हें हम उधार दे रहे हैं। फिर एंटर करेंगे यहाँ पर maintenance bill by bill detail इस ऑप्शन को यस करेंगे और ये ऑप्शन आप में आ रहा होगा। अगर नहीं आ रहा है तो उसके लिए आपको यहाँ पर एफ इलेवन प्रेस करना है और enable bill wise detail entry इस ऑप्शन को यस कर लेना है। हालांकि आप में ये ऑप्शन पहले से यस होगा क्योंकि ये हम पहले ही ऑन करवा चुके हैं, ठीक है। और एंटर करेंगे यहाँ पर, आप चाहें तो यहाँ पर डिफॉल्ट क्रेडिट पीरियड भी सेट कर सकते हैं। जैसे अगर हम चाहते हैं कि इनकी interest calculation तो स्टार्ट हो, लेकिन इनको हम कुछ टाइम दे रहे हैं कि हाँ भाई पाँच दिन के बाद या दस दिन के बाद interest calculation स्टार्ट होगी। अगर आपने दस दिन के अंदर पेमेंट कर दिया तो इंटरेस्ट नहीं लगेगा, ठीक है। तो उसके लिए यहाँ पर हम इनके जो है कुछ डेज सेट कर सकते हैं। फिलहाल फिलहाल यहाँ पर इसको हम जीरो छोड़ देंगे। जीरो छोड़ने का मतलब है ब्लैंक छोड़ देंगे, ठीक है। और एंटर करेंगे यहाँ पर लास्ट में हमें एक्टिवेट interest calculation इस ऑप्शन को यहाँ पर हमें यस करना है, ठीक है। तो जैसे यहाँ पर हम यस करेंगे तो हमारे सामने इंटरेस्ट पैरामीटर आ जाएंगे और अगर आप में ये नहीं आ रहे हैं तो यहीं पर आपको एफ ट्वेल्व की प्रेस करनी है और यूज एडवांस इंटरेस्ट पैरामीटर इस ऑप्शन को यस कर लेना है, ठीक है। तो ये आपको इंटरेस्ट पैरामीटर के एडवांस ऑप्शन मिल जाएंगे। यहाँ पर आपको यस करना है, ठीक है। पहले ऑप्शन को calculate interest transaction by transaction yes करना है। Override parameter for each transaction इसे भी यस करना है। Override एडवांस पैरामीटर इसके भी हमें यस करना है और इन सभी ऑप्शंस के बारे में आपको हम बताएंगे कभी डिटेल में। अभी यहाँ पर आप इसको ध्यान रखें कि क्या कौन से ऑप्शन यहाँ पर हम ऑन कर रहे हैं, कौन से ऑफ कर रहे हैं, ठीक है। रेट में यहाँ पर हमारा रहेगा ट्वेल्व परसेंट आपका जो भी हो, ठीक है। और फिर उसके बाद इंटरेस्ट जो है वो पर एनम के हिसाब से है या फिर पर मंथ के हिसाब से है, वो यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है। तो अगर मंथ की बात करें तो यहाँ पर मंथ अगर आपके थर्टी डेज का मंथ मानना चाहते हैं तो थर्टी डेज सेट कर सकते हैं, या फिर कैलेंडर मंथ। कैलेंडर मंथ से क्या होगा कि अगर कोई मंथ थर्टी फर्स्ट डे का है तो उस हिसाब से interest calculation होगी, और अगर आप थर्टी डे ही सेलेक्ट कर देंगे तो मंथ कोई भी हो वो थर्टी डे के हिसाब से लेगा। लेकिन यहाँ पर जो हमारा है वो कैलेंडर ईयर रहेगा, क्योंकि हमारा ईयरली चार्ज हो रहा है, इंटरेस्ट जो है वो ईयरली लग रहा है, यानी कि पर एनम। तो यहाँ पर हम रखेंगे कैलेंडर ईयर, या फिर हम थ्री सिक्सटी फाइव डे भी रख सकते हैं। फिलहाल यहाँ पर हम कैलेंडर ईयर सेट करते हैं, क्यों? क्योंकि कुछ ईयर जो है वो थ्री सिक्सटी सिक्स डे के भी होते हैं, ठीक है। तो कैलेंडर ईयर सेट करने से बेनिफिट ये रहेगा कि जो भी ईयर अगर लीप ईयर होगा तो उस हिसाब से कैलकुलेशन होगी, ठीक है। फिलहाल यहाँ पर कैलेंडर ईयर सेट करेंगे। फिर यहाँ पर इंटरेस्ट बैलेंस, यानी कि किस बैलेंस पर इंटरेस्ट लगना चाहिए, ऑल बैलेंस या फिर क्रेडिट या फिर डेबिट, ठीक है। अब ये क्या है, तो जैसा कि आपको पता है कि जो हमारे सन्ड्री डेबिटर होते हैं उनका बैलेंस हमेशा डेबिट होता है, ठीक है। यानी कि जब हम उनको उधार देते हैं तो उनका जो बैलेंस होता है वो डेबिट साइड में होता है, ठीक है। और कभी-कभी क्रेडिट में भी होता है। कब होता है? जब हमारे सन्ड्री डेबिटर हमें एडवांस दे देते हैं, ठीक है, तो वो क्या होता है, वो क्रेडिट साइड में आ जाता है, ठीक है। तो वो बैलेंस क्रेडिट में होता है, तो हमें यहाँ पर इंटरेस्ट सिर्फ डेबिट बैलेंस पर ही चार्ज करना है। तो यहाँ पर हम सेट करेंगे डेबिट बैलेंस ओनली, क्लियर है। तो डेबिट बैलेंस सेट करेंगे क्योंकि डेबिट का मतलब सीधा है कि हमने उधार दिया है तो उसी पर हमें इंटरेस्ट लगाना है, तो डेबिट बैलेंस ओनली सेट करेंगे। फिर उसके बाद यहाँ पर अप्लीकेबिलिटी, यानी कब से अप्लाई करना है, तो यहाँ पर पास्ट ड्यू डेट रखेंगे और यहाँ पर फिर से आप सेट कर सकते हैं क्रेडिट लिमिट, ठीक है। हालांकि हम क्रेडिट लिमिट को यहाँ से भी सेट कर सकते हैं और या फिर यहाँ, यहाँ से भी हम सेट कर सकते हैं, ठीक है। ये पीरियड होता है, यहाँ पर हम चाहें तो यहाँ पर टेन डेज या फाइव डेज जो भी चाहे वो सेट कर सकते हैं। फिलहाल यहाँ पर जीरो डेज यानी कि उसी दिन से इंटरेस्ट लगना स्टार्ट हो जाए। फिर यहाँ पर कैलकुलेटेड फ्रॉम में हम सेट करेंगे ड्यू डेट ऑफ इनवॉइस, ठीक है। और बाकी इन ऑप्शन के बारे में जैसा कि हमने बताया इसके बारे में हम सेपरेट वीडियो में देखेंगे। तो यहाँ पर हम सेट करेंगे ड्यू डेट ऑफ इनवॉइस और एंटर करेंगे। और यहाँ पर राउंडिंग लिमिट को हम चाहें तो यहाँ पर नॉट अप्लीकेबल रख सकते हैं या फिर नॉर्मल राउंडिंग वन से करा सकते हैं। इसके बारे में आपको पता है राउंडिंग क्या होती है, ठीक है। और एंटर करेंगे फाइनली और यहाँ पर हम सेट करेंगे कि ये इस, इनका जो स्टेट है वो न्यू दिल्ली है और यहाँ पर इनका स्टेट जो है वो दिल्ली रहेगा, ठीक है। आपको वहाँ पर क्वेश्चन में मिल जाएगा दिल्ली और ये अनरजिस्टर्ड है तो ये अनरजिस्टर्ड हो गया। एंटर करेंगे और यहाँ पर एक्सेप्ट कर लेंगे, ठीक है। और यहाँ पर पार्टी नेम हमारे हो जाएंगे ओम टेलीकॉम। तो इस तरीके से यहाँ पर ओम टेलीकॉम का लेजर बनेगा, ठीक है। बात समझ आ गई। तो यहाँ पर ओम टेलीकॉम का लेजर बन गया। पर्टिकुलर में आपको पता है ये इवेंट मैनेजमेंट हो जाएगा। इवेंट मैनेजमेंट सर्विस कितने की, पैंसठ हज़ार रुपये की। और यहाँ पर टैक्स क्लासिफिकेशन डिटेल में आपका रहेगा इंटर स्टेट सेल्स टैक्सेबल। क्यों? क्योंकि यहाँ पर हम यूपी के हैं और ये जो ओम टेलीकॉम है ये न्यू दिल्ली के हैं, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर इनका रहेगा इंटर स्टेट सेल्स टैक्सेबल यानी कि igst लगेगा। तो यहाँ पर हम igst लगाएंगे, ठीक है। और एंटर करेंगे फाइनली यहाँ पर इसको हम जो है न्यू रेफर ट्रांजेक्शन और इसको एक्सेप्ट कर लेंगे। यहाँ पर हमें न्यू रखना है और इंटरेस्ट पैरामीटर एक बार फिर से आएंगे जिसे हमें ऐसे ही एक्सेप्ट कर लेना है, इसमें कोई चेंजेस नहीं करने, ठीक है।
और फाइनली यहाँ पर इसको हम एक्सेप्ट कर लेंगे तो ये एंट्री कंप्लीट हो गई, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पर interest calculation जो है वो स्टार्ट हो चुकी है। यहाँ पर अगर आप देखना चाहें तो अभी जस्ट चलते हैं यहाँ पर हम डिस्प्ले मोर रिपोर्ट में और यहाँ पर हमें जाना है स्टेटमेंट्स ऑफ अकाउंट में और फिर उसके बाद यहाँ पर interest calculation ये ऑप्शन आपको मिल जाता है और यहाँ पर इंटरेस्ट रिसीवेबल या फिर पेबल, तो यहाँ पर रिसीवेबल सेट करेंगे तो अभी देखिए यहाँ पर कुछ नहीं है, लेकिन जैसे हम डेट चेंज करते हैं, अगर यहाँ पर हम डेट चेंज कर देते हैं, मान लेते हैं मार्च एक तीन कर दिया, तो यहाँ पर तुरंत देखिए जो है interest calculation जो है वो आ चुकी है, ठीक है। अभी ये करंट असेट्स में दिखा रहा है, जब एंटर करेंगे और एक बार और एंटर करेंगे तो यहाँ पर डिटेल में दिखाएगा ओम टेलीकॉम छिहत्तर हज़ार सात सौ रुपये पर चौदह एक हज़ार चार सौ अट्ठासी रुपये ये ऑटोमेटिक कैलकुलेट हो चुका है, ठीक है। मतलब एक महीने का, बात समझ आई, मतलब फरवरी में एंट्री पास हुई थी और ये मार्च तक, यानी तीस दिनों का लगभग ये इतना आपका इंटरेस्ट बना है, ठीक है। फिलहाल तो इसकी एंट्री हम बाद में करेंगे, interest calculation तो स्टार्ट हो चुकी है, आपको पता है। फिलहाल यहाँ पर हम आगे बढ़ते हैं, डेट चेक कर लेते हैं एक बार। हाँ, यहाँ पर डेट जो है वो आपकी जनवरी सेट है, तो I think हमें लगता है शायद डेट हमने नहीं चेंज की थी क्या। चलते हैं यहाँ पर डे बुक में और I think यहाँ पर डेट हमने नहीं चेंज की थी, यानी कि जो फरवरी वाली एंट्री है वो जनवरी में ही हो गई, तो इसको सही कर लेते हैं। कैसे सही करेंगे आपको पता है, हमने अभी एक ही एंट्री पास की है, तो यहाँ पर आपकी पेमेंट वाउचर पर एक एंट्री होगी टेलीफोन एक्सपेंसेस की। यहाँ पर देखिए दो हैं, एक जनवरी की है और एक फरवरी की है। तो यहाँ पर टेलीफोन एक्सपेंसेस छः सौ रुपये वाली ये एंट्री जो है इसे हमें डेट चेंज करना है, ये छः सौ रुपये वाली एंट्री हुई है, ठीक है। एंटर करते हैं और यहाँ पर डेट चेंज कर लेंगे, एफ टू बटन प्रेस करेंगे और यहाँ पर हमारी हो जाएगी एक माइनस दो, ठीक है, एक माइनस दो एंटर करेंगे और इसे कंट्रोल ए से एक्सेप्ट कर लेंगे, तो ये फरवरी में एंट्री जा चुकी है। और जो अभी जस्ट हमने ओम टेलीकॉम वाली की है इसको भी यहाँ पर एंटर करेंगे और इसमें भी डेट चेंज कर लेंगे एक माइनस दो और यहाँ पर ये भी एंट्री फरवरी मंथ में जा चुकी है। बस दो एंट्री हमने पास की थी। वापस चलते हैं और यहाँ पर डेट कंफर्म करते हैं। हाँ ठीक है, यहाँ पर दो सेट हो चुकी है। तो I think यहाँ पर सारी चीज़ें आपकी क्लियर हो गई होंगी और दो एंट्रियाँ यहाँ पर हम पास कर चुके हैं। आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर अगला क्वेश्चन है, mister Kapil received a cheque forty seven thousand from Mohan trading company full settlement, यानी फुल सेटलमेंट हुआ है, सैंतालीस हज़ार रुपये मोहन ट्रेडिंग कंपनी से हमें मिला है, ठीक है, और ये चेक मिला है। तो यहाँ पर आपको पता है वाउचर रिसीप्ट होना है और क्रेडिट में यहाँ पर कौन होंगे, देने वाले, यानी कि मोहन ट्रेडिंग कंपनी, ठीक है, और इनका अमाउंट कितना है, सैंतालीस हज़ार दो सौ रुपये है, सैंतालीस दो सौ, ये फुल सेटलमेंट कर रहे हैं, इसके साथ एडजस्ट कर देंगे। डेबिट में यहाँ पर आपका हो जाएगा एस बी आई बैंक, क्योंकि ये चेक हमें मिल रहा है, ठीक है, और एंटर करेंगे। फाइनली यहाँ पर इस एंट्री को एक्सेप्ट कर लेंगे, कंप्लीट हो गई। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए C G S T S G S T जो है वो पे किया गया है, चेक द्वारा पे किया गया है, ठीक है, और यहाँ पर देखिए अमाउंट वगैरह कुछ नहीं बताया गया, कोई दिक्कत नहीं, हमें ट्रायल बैलेंस से पता चलेगा कि कितना C G S T S G S T हुआ है, ठीक है, जिसे हमें चेक द्वारा पे करना है। तो टैक्स कैसे पे करते हैं आपको अच्छे से पता है। चलते हैं यहाँ पर डी टी यानी डिस्प्ले एंड ट्रायल बैलेंस में। यहाँ पर आप देखेंगे ड्यूटीज एंड टैक्स में अभी जो बैलेंस है वो यहाँ पर क्रेडिट साइड में आ चुका है, जिसमें से cgst कितना है और sgst कितना है ये आप देख सकते हैं, ठीक है। cgst आपका है पाँच हज़ार चार सौ रुपये और ये भी आपका पाँच हज़ार चार सौ है। igst जो है वो अट्ठारह हज़ार नौ सौ रुपये है, ठीक है। तो यहाँ पर हम इस C G S T S G S T पे करेंगे अभी। तो चलते हैं सीधे यहाँ पर ट्रांजैक्शंस में एंड वाउचर में, और यहाँ पर वाउचर आपका पेमेंट रहेगा और यहाँ पर हम क्लिक करेंगे जीएसटी पे करने के लिए हमें स्टेट पेमेंट लगाना होता है, जिसके लिए ऑटो फिल पे क्लिक करेंगे, ऑटो फिल और यहाँ पर स्टेट पेमेंट और फिर उसके बाद जीएसटी और यहाँ पर हम रेगुलर डीलर है, कब से कब तक पे कर रहे हैं, तो एक जनवरी से पे कर रहे हैं, कब तक, तो यहाँ पर देखिए अभी हम चल रहे हैं फरवरी में, यानी कि हम जनवरी की ही जीएसटी पे करेंगे। तो यहाँ पर एक जनवरी से इकतीस जनवरी तक एंटर करेंगे। डेबिट में यहाँ पर देखिए क्या होगा आपका, डेबिट में होगा cgst, क्योंकि जब हम पे करते हैं तो C G S T S G S T debit होता है, कितना पाँच हज़ार चार सौ रुपये। और दूसरी बार डेबिट में होगा S G S T, simple से एंट्री है, ठीक है। और यहाँ पर इसका भी अमाउंट सेम होगा और क्रेडिट में यहाँ पर आपका फाइनली हो जाएगा चेक, क्योंकि यहाँ पर हम चेक द्वारा पे कर रहे हैं। बस हो गई एंट्री और यहाँ पर इसको हम एक्सेप्ट कर लेंगे। तो ये एंट्री कंप्लीट हो गई। तो इस तरीके से हमने जीएसटी पे करने की एंट्री पास कर दी, सिंपल सी एंट्री थी। आगे बढ़ते हैं। फिर उसके बाद यहाँ पर अगला क्वेश्चन है जिसमें सैलरी पे की गई है बीस हज़ार पाँच सौ रुपये चेक द्वारा। तो यहाँ पर फटाफट सैलरी पे करते हैं और ये एंट्री कैसे पास करनी है आपको अच्छे से पता है। वाउचर यहाँ पर पेमेंट डेबिट में हो जाएगा, सैलरी एक्सपेंसेज बीस हज़ार पाँच सौ रुपये एंटर करेंगे। यहाँ पर जय सिंह, जय सिंह को कितनी दी गई एक बार कंफर्म करते हैं, सात हज़ार पाँच सौ रुपये, सात हज़ार पाँच सौ रुपये। और फिर उसके बाद यहाँ पर और कौन है, कविता चौधरी छः हज़ार रुपये, कविता चौधरी है छः हज़ार रुपये। और लास्ट में यहाँ पर रामनाथ पच्चीस सौ रुपये एंटर करेंगे क्रेडिट में एसबीआई बैंक और इसको भी हम एक्सेप्ट कर लेंगे। तो ये एंट्री भी आपकी कंप्लीट हो गई। फिर यहाँ पर igst पे किया गया है तो बिल्कुल उसी तरीके से यहाँ पर हम igst पे करेंगे। वाउचर पेमेंट रहेगा जो कि ऑलरेडी सेट है। ऑटो फिल पर क्लिक करेंगे, स्टैट पेमेंट, जीएसटी और रेगुलर, और यहाँ पर वही सेम डेट रहेगी। और डेबिट में यहाँ पर आपकी बार रहेगा igst कितना, अट्ठारह हज़ार नौ सौ रुपये एंटर करेंगे। क्रेडिट में यहाँ पर आपका एसबीआई बैंक हो जाएगा, ठीक है, एसबीआई बैंक, और इसको भी यहाँ पर हम कंट्रोल ए से एक्सेप्ट कर लेंगे। तो ये एंट्री भी हमारी कंप्लीट हो गई। फिर उसके बाद यहाँ पर अगला क्वेश्चन है, SBI bank deducted 144 toward cheque book charge, ठीक है। चेक बुक चार्ज आपको पता है इसके बारे में, मतलब चेक बुक इनके पास मिस्टर कपिल के पास समाप्त हो गई होगी तो इन्होंने चेक बुक इशू करवाई होगी, उसी का चार्ज है, ठीक है। तो यहाँ पर हमें जो है इसकी एंट्री पास करनी है और ये रहेगा आपका चेक बुक चार्ज, ये एक्सपेंसेज रहेगा, ठीक है। और ये जो है बैंक से ही डिडक्ट किया गया है इसलिए क्रेडिट में आपका बैंक होगा। तो वाउचर पेमेंट डेबिट में यहाँ पर चेक बुक चार्ज अंडर जाएगा, ये इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस के, किसके अंडर जाएगा, इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस, क्योंकि ये हमारा एक तरीके का खर्चा है और यहाँ पर ये सब नॉट अप्लीकेबल रहेगा, एक नॉर्मल लेजर है, ठीक है। और इसको एक्सेप्ट करते हैं, कितना है चेकबुक चार्ज, एक सौ पैंतालीस रुपये, क्रेडिट में एसबीआई बैंक हो जाएगा और यहाँ पर इसको भी हम एक्सेप्ट कर लेंगे, ठीक है। तो ये एंट्री भी कंप्लीट हो गई। लास्ट एंट्री है, विड्रॉ किया गया है पाँच हज़ार रुपये पर्सनल यूज के लिए और ये कैश की एंट्री है। तो वाउचर पेमेंट डेबिट में आपका विड्रॉल कितना, पाँच हज़ार रुपये और क्रेडिट में कैश और कंट्रोल ए से इस एंट्री को भी हमने एक्सेप्ट कर लिया। तो यहाँ पर चलिए फटाफट ट्रायल बैलेंस मैच करते हैं। अब यहाँ पर इस वीडियो में हमने interest calculation तो देख लिया, अब इसकी एडजस्टमेंट एंट्री कैसे होगी वो हम मार्च में देखेंगे। और यहाँ पर हम चलते हैं, पहले तो ट्रायल बैलेंस मैच करते हैं। तो यहाँ पर डिस्प्ले एंड ट्रायल बैलेंस, और यहाँ पर ट्रायल बैलेंस में आपका अमाउंट ऊपर से मैच करना स्टार्ट करते हैं, चार ग्यारह, ठीक है, ओके है, चार उनतीस दो सौ पचपन। तो यहाँ पर फाइनली पूरा ट्रायल बैलेंस सही है, बस यहाँ पर एक गड़बड़ है। एक तो यहाँ पर आपका इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस गलत आ रहा है और दूसरा यहाँ पर करंट असेट्स गलत आ रहा है। करंट असेट्स गलत आ रहा है बैंक अकाउंट की वजह से। बैंक अकाउंट यहाँ पर है एक उनसठ छः सौ पाँच रुपये और यहाँ पर है एक उनसठ चार सौ पाँच रुपये, यानी कि इसमें दो सौ रुपये का डिफरेंस है और इसमें दो सौ रुपये जो है ये आपका आ रहा है कम और यहाँ पर आ रहा है ज़्यादा, ठीक है। तो हम यहाँ पर देखते हैं दो सौ रुपये एग्जैक्टली हम देखेंगे सबसे पहले इसमें एक्सपेंसेज को, ठीक है। एक्सपेंसेज में क्या डिफरेंस है, तो यहाँ पर इस ट्रायल बैलेंस में देखते हैं कौन सा एक्सपेंसेज का अमाउंट कितना है। तो यहाँ पर बैंक चार्जेस एक सौ पैंतालीस रुपये, बात वही है। चेक बुक चार्ज यहाँ पर हमने लेजर का नाम रखा है, यहाँ पर बैंक चार्जेस थे, बात वही है, ठीक है।
और कन्वेंस का कितना है, एक हज़ार, ठीक है, तीन सौ रुपये। देखिए यहाँ से गड़बड़ आ रही है, डिस्काउंट जो है इसमें आपका दिखा रहा है तीन सौ रुपये और जबकि यहाँ पर डिस्काउंट जो है वो पाँच सौ रुपये दिखा रहा है। तो ये तीन सौ रुपये डिस्काउंट दिखा रहा है, यानी दो सौ यहाँ से कम है। देखते हैं यहाँ पर कौन सी मंथ में, ये जनवरी में एंट्री आई थी, ठीक है, ये अग्रवाल मूवर्स की जनवरी में एंट्री थी। तो यहाँ पर हम चलते हैं, ये आई थिंक मिस्टेक जनवरी से ही थी, ये फरवरी की मिस्टेक नहीं है। तो आपको पता है कि जनवरी का अगर गलत होगा तो फरवरी का भी गलत हो जाएगा, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर देखते हैं जनवरी में यहाँ पर कितना था डिस्काउंट एक्सपेंसेस, जनवरी में तीन सौ रुपये ही था। तो यहाँ पर फरवरी में, फरवरी फरवरी हाँ, तो ये फरवरी में पाँच सौ रुपये कैसे हो गया भाई? तो देखते हैं यहाँ पर कोई एंट्री हो सकता है ऐसी हो जिसमें डिस्काउंट का यूज़ किया गया हो। तो ये देखिए यहाँ पर मोहन ट्रेडिंग कंपनी जो ये एंट्री है इसमें डिस्काउंट दो सौ रुपये का हुआ है। अच्छा ठीक है, अच्छा यहाँ पर हमने ध्यान नहीं दिया। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो मोहन ट्रेडिंग वाली एंट्री थी इसमें सैंतालीस हज़ार रुपये जो है इन्होंने चेक इशू किया था और दो यहाँ पर फुल सेटलमेंट किया है, यानी कि दो सौ रुपये डिस्काउंट हो गया है, ठीक है। तो बात समझ आ गई। तो हमें क्या करना है, बस यही एंट्री देखनी है। तो यहाँ पर ये एंट्री जो है ये फरवरी में आई है, ठीक है। तो यहाँ पर हम चलते हैं और सही करते हैं फरवरी मंथ में, ठीक है। फरवरी का डे बुक चेक करते हैं, फरवरी में चलते हैं डे बुक में, और ये एंट्री थी आपकी मोहन ट्रेडिंग कंपनी, ठीक है। मोहन ट्रेडिंग कंपनी की ये एंट्री है। इसमें क्रेडिट में तो आपका सैंतालीस दो सौ ही रहेगा, लेकिन जो चेक मिला है वो हमें मिला है सैंतालीस हज़ार रुपये का, ठीक है, पूरा पूरा। और फाइनली यहाँ पर एक बार डेबिट और आपका होगा डिस्काउंट एक्सपेंसेज कितना, दो सौ रुपये। और अब सारी चीज़ें जो है वो सही हो जाएंगी आई थिंक, ठीक है, और सही हो जाएंगी आई थिंक, क्या सही हो चुकी है। यहाँ पर आप देख सकते हैं सारी चीज़ें ओके है, पूरा ट्रायल बैलेंस कंप्लीट सही है, ठीक है। तो मिस्टेक कहाँ से थी, कैसे पकड़ेंगे, ये भी आपको थोड़ा सा पता चल गया होगा, ठीक है। अगर कहीं भी गड़बड़ होती है तो आप तुरंत देखें। अगर कैश और बैंक में कोई गड़बड़ होती है तो आप देखें कि हो सकता है कोई दूसरी एंट्री भी साथ में गलत हो। जैसे यहाँ पर हमने देखा कि हाँ डिस्काउंट पाँच सौ मतलब अभी तो सही है, लेकिन तीन सौ आ रहा था, यानी दो सौ का गड़बड़ था, और यहाँ पर भी दो सौ का ही गड़बड़ था। तो सीधे हमने उस एंट्री को फटाक से चेक किया तो पता चल गया, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पर गलतियाँ आप पकड़ सकते हैं। बाकी गलतियाँ निकालने के और भी कई पैरामीटर होते हैं। फिलहाल यहाँ पर फरवरी मंथ जो है आपका कंप्लीट हो गया है और सारी चीज़ें ओके हैं। और बाकी हम अगली वीडियो में मार्च मंथ को कंप्लीट करेंगे और मार्च में यहाँ पर फिर से हमें यहाँ पर कुछ एक दो एंट्रियाँ नई देखने को मिलेंगी, ठीक है। चलिए तो मिलते हैं अगली वीडियो में। Okay, so thanks for watching this video.